Radhe Radhe friends, welcome back to my channel mere pyare gopu. Friends aaj मैं बना रही हूँ चार नंबर laddu gopal ji ke liye एक बहुत ही प्यारी सी heavy work dress, जो कि फ्रेंड्स मैं ये दिवाली के लिए बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स अगर ये आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले सब वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस ड्रेस को बनाना। तो देखिए इस ड्रेस को बनाने के लिए ये बेस मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो ये मैं चार नंबर के laddu gopal ji ke liye बना रही हूँ। तो इसका जो डायग्राम है वो मैंने दस इंच कट करके रखा हुआ है। तो फ्रेंड इस तरह से देखिए ये मैंने इसकी कमर ये पहनाने के लिए ये कट कर लिया है। तो ये बेस मैं पहले भी आपको कई वीडियो में बता चुकी हूँ, तो इसलिए चूँकि वीडियो लेंदी हो जाती है तो इसलिए मैं हर वीडियो में आपको ये नहीं बता पाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ये पेस्टिंग वाली बुकरम पे मैंने ये फैब्रिक पेस्ट कर लिया था। तो इस तरह से ये बेस बनके तैयार हो गया है। अब देखिए हमें आगे क्या करना है। तो ये मैंने रेड कलर का नेट का फैब्रिक लिया है। ये मैंने इसकी लंबाई तो मैंने लगभग फिफ्टी इंच रखी है क्योंकि हमें इसमें फ्रिल डालनी है तो वो हम अपने हिसाब से लेंगे। और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने इस हिसाब से, इसके चौड़ाई के हिसाब से, घेरे की चौड़ाई के हिसाब से ली है। अब देखिए हम इसको इस तरह से ऐसे इस रखेंगे और इसमें ऊपर की तरफ से जो ऊपर वाला सर्कल है वहाँ से इसमें फ्रिल डालना शुरू करेंगे, सिलाई डालना शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमें किस तरह से फ्रिल डालना है। तो सबसे पहले देखिए हम फैब्रिक को ऐसे रख लेंगे और मशीन के नीचे थोड़ा सा चला लेंगे सिलाई मशीन को, और उसके बाद देखिए हम इसमें एक एक प्लेट्स डालते जाएंगे। देखिए इस तरह से एक प्लेट डाल देंगे और सिलाई लगा लेंगे। लेकिन हमें प्लेट्स एक के ऊपर एक नहीं डालनी है, बस पास पास डालनी है। तो इस तरह से, क्योंकि ये कमर पे आते आते बहुत घनी हो जाती हैं, तो इस तरह से देखिए हम प्लेट्स डालते जाएंगे और अ, सिलाई लगाते जाएंगे। तो इस तरह से हम पूरे सर्कल में इसे लगा लेंगे। देखिए हमने ये पूरे सर्कल में प्लेट्स डाल ली हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, इनको हम पहले एक सा कर लेंगे, एक एक प्लेट्स को हम एक सा कर लेंगे थोड़ा सा। देखिए इस तरह से, चूँकि ये बहुत घनी हो जाती हैं तो फटाफट से चलिए हम इनको एक सा कर लेते हैं। अगर आपको इन्हें बीच में सिलाई लगाने में प्रॉब्लम आती है फ्रेंड्स तो आप पहले सुई धागे से इनको कर लीजिए, सुई धागे से कच्चे टाके डाल लीजिए, उसके बाद फिर इन पे सिलाई मशीन बीच में लगा लीजिए और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक आता है कमर की तरफ उसे कट कर दीजिए। तो देखिए हमने इस तरह से इतना काम कर लिया है और ये इस तरह से बेस बन के तैयार हो गया है। अब देखिए हमें आगे क्या करना है। तो गोल्डन कलर की टिश्यू रिबन लेस हमने ले ली है। अब इससे हम इसके दोनों किनारे लॉक कर लेंगे, इस तरह से दोनों किनारे लॉक कर लेंगे और साथ ही इसके जो ऊपर वाला सर्कल है उसे भी हम लॉक करेंगे। देखिए इस तरह से, तो यहाँ भी हम लगा लेंगे इसके।
और कमर पे friends हम नेफा अटैच करके डोरी डाल लेंगे। तो देखिए हमने इतना काम कर लिया है ये, और ऊपर की तरफ हमने इसे थोड़ा सा लॉक कर दिया है और देखिए ये नेफा अटैच करके डोरी डाल ली है और इतना ये पार्ट खुला है तो ये लड्डू गोपाल जी को पहना इजीली पहना लेंगे हम। अब देखिए हमें आगे डेकोरेट इसको करना है, तो हम किस तरह से डेकोरेट करेंगे। तो देखिए मैंने ये कुछ गोल्डन कलर की पेटल्स ली हैं, देखिए इस तरह की, तो ये मार्केट में इजीली मिल जाती हैं friends. तो इन्हें देखिए हमें किस तरह से इसे पेस्ट करना है। तो हम किनारे किनारे पे इसके देखिए इस तरह से ऐसे रखेंगे, इस तरह से देखिए इनको रख लेंगे और हमें फुल सर्कल में लगानी है, पूरे सर्कल में इस तरह से समान दूरी बनाते हुए इनको रख लेंगे हम। इसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए ये मैंने हाफ सर्कल में ये मेरे पास ये बूटी है तो इसे हमने ले लिया है। अब देखिए इन्हें हमें किस तरह से लगाना है, तो यहाँ हम पहले ग्लू लगा लेंगे और उसके बाद तो फ्रेंड्स ये इजीली आप घर पे भी बना सकते हैं ये बूटी, ये पे बुकरम के ऊपर सारा वर्क किया हुआ है। तो देखिए इनको देखिए मैं इस तरह से ऐसे इन पेटल्स के ऊपर हाफ हाफ में हम किनारे पर रख देंगे। तो इस तरह से हमें ये सभी पे पेस्ट कर लेनी है। देखिए हमने पेस्ट कर ली है, कितनी प्यारी लग रही है ये। अब देखिए ये हमने छोटी वाली बूटी ली है कुछ, ये हमारे पास छोटी वाली बूटी है, तो इनको हम इस पे इनको भी हम पेस्ट कर देंगे। देखिए इस तरह से। और उसके अलावा फ्रेंड देखिए बीच में जो कमर वाला पार्ट है वो खाली लग रहा है, तो यहाँ पे ये जो हमने ये हम एक पतली वाली गोल्डन कलर की लेस लेंगे और इसे पेस्ट कर देंगे। तो देखिए हमने इसे पेस्ट कर दिया है और इस तरह से ये घेरा बन के तैयार हो गया है पोशाक का। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स ये, और बहुत ही हैवी वर्क है इसमें। तो फ्रेंड्स इस तरह से चलिए अब हम इसकी चोली और बना लेते हैं। तो चोली बनाने के लिए मैंने ये चार इंच चौड़ा और दस इंच लंबा एक नेट का फैब्रिक ले लिया है। अब देखिए इसको हम ऐसे फोल्ड करके दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे एक तरफ से इस तरह से ऐसे, और लगभग इसकी जो चौड़ाई है वो हम हाफ इंच रखेंगे और उसके बाद हम इसके किनारे पे सिलाई लगा के और टिश्यू रिबन लेस की हेल्प से लॉक कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे लॉक कर लिया था और हमने ये चोली बना के तैयार कर ली है। इसको बीच से कट करके और नीचे देखिए जोड़ के और ये लेस लगा दी है बांधने के लिए कमर में। देखिए इस तरह से जब लड्डू गोपाल जी पहनेंगे तो उनके कंधों पे ऐसे मोड़ के और पीछे से ये लेस हम बांध देंगे।
देखिए बहुत सुंदर लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है ये, और ये बहुत कंफर्टेबल रहती है ये वाली चोली। तो इस तरह से देखिए हम laddu gopal ji को पहना देंगे और उसके ऊपर से फिर ये घेरा पहना देंगे। तो देखिए इस तरह से ये पोशाक तैयार हो गई है। अब हम एक कैप भी बना लेते हैं। तो कैप बनाने के लिए देखिए बेस से मैंने पहले से बना लिया है फ्रेंड्स, ये मैं आपको पिछले कई सारे वीडियोज़ में बता चुकी हूँ। तो अगर आप इसे सीखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो आप मेरे पिछले वीडियो देख सकते हैं फ्रेंड्स। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, और ये मैंने एक स्ट्रिप तैयार की है रेड कलर के नेट फैब्रिक की। तो देखिए मैंने ये एक लंबी सी स्ट्रिप तैयार की है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने हाफ इंच से भी कम रखी है और इसको मैंने ये चार इंच चौड़ा फैब्रिक लिया था और इसको फिर मैंने सिलाई कर लिया। अब देखिए इस तरह से हमें इस पर ऐसे लगाना है, इस तरह से लगाते जाएंगे। देखिए हम पकड़ लेंगे उंगली से और उसके बाद इसको इस तरह से ऐसे देखिए ऐसे, तो हम इस, इसी तरह से पूरे में हम लगाते जाएंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए। तो चलिए लगा लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे लगा लिया है, तो पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए जो ये पतली वाली लेस है हमारे पास गोल्डन कलर की, इसको हम इस तरह से ऐसे तिरछे में करते हुए और यहाँ पीछे से ऐसे ले जाते हुए इसको लगा लेंगे। तो देखिए हमने इसे लगा लिया है फ्रेंड्स लेस को। अब ये देखिए हमने एक कलगी तैयार की है। ये दस इंच चौड़ा लंबा और चार इंच चौड़ा फैब्रिक लिया था, उसको डबल करके मैंने सिलाई कर ली थी। और उसके बाद देखिए हमने इसको इस तरह से इस पर लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कलगी को लगा लिया है। अब देखिए हमने जो ये पोशाक में पेटल तैयार किए थे, ये हम इसमें भी देखिए इस तरह से पेस्ट कर लेंगे और उसके बाद हम इनको ऐसे तिरछे में लगा लेंगे, पेस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। और उसके बाद जो ये छोटी वाली बूटी, ये भी हमने जो पोशाक में लगाई थी, इनको भी हम अपने हिसाब से जैसे हमें लगाना हो, देखिए ऊपर भी कलगी पे भी लगा सकते हैं और कैप में भी। तो देखिए इस तरह से हमने लगा ली और कितनी प्यारी पगड़ी, कितनी हैवी सी ये फटाफट से बन के तैयार हो गई फ्रेंड्स। बहुत ही प्यारी लग रही है ये, और ये पोशाक भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी ये पोशाक? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सकें। और फ्रेंड्स आप भी इसे दिवाली पे अपने laddu gopal ji के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।